अलीगड के गाउं में पश्वों के लिए चारा लेने गई एक लड़की का शव जंगल में मिलने से हडकंप मचा हुआ है यह घटना अकराबाद थाना इलाके के गाउं की है लड़की रविवार को दोपहर में पश्वों के लिए चारा लेने जंगल गई थी काफी देर तक जब लड़की घर नहीं लोटी तो उसके परिवार में हड़कंप मच गया गाउवालों के साथ मिलकर लड़की के परिवार ने उसे तलाशने की बहुत कोशिश की काफी देर बाद लड़की का शव जंगल से बरामत किया गया परिवार ने घटना की जानकारी तुरन पुलिस को दी SSP मुनिराज जी ने बताया कि पुलिस को खबर मिली थी कि अलीगड में अकराबाद इलाके में किवलास गाओं में एक लड़की का शव खेत में होने की खबर मिली थी लड़की दो पहर में करीब 10 बजे अपनी घर से निकली थी लेकिन शाम को 4 बजे तक जब वह वापस नहीं लोटी तो गाव वालों के तलाश करने पर लड़की का शव जंगल में पाया गया पुलिस के मताबिक घटना की खबर मिलते ही पुलिस की पूरी टीम मौके पर पहुच गई आपको बता दें कि घटना की जाच के लिए 5 टीमें गठित की गई है पुलिस रेप के बाद हत्या किये जाने का शक जता रही है हाला कि पोस्ट मॉर्टम के बाद ही सच सामने आ सकेगा और मामले की जाच आगे चलेगी प्रत्म पता चल रहा है लड़की के आतिया हुआ है और किस तरक हो है वह सब्सक्राइब का परिवार जनत से अप्लिकेशन लेके उसके एपार दर्च करेंगे जल्दी से जल्दी करेंगे पुलिस अदिकारी ने बताया कि 17 साल की लड़की पश्वों के लिए चारा लेने खेत में गई थी लेकिन काफी देर तक जब वह घर वापस नहीं लोटी तो परिवार वालों ने उसकी तलाश जारी की लड़की अलिगड में अपनी नानी के हां रहती थी उसकी हत्या के बाद परिवार और गाओं में गम का महौल है पुलिस मामले की जाच कर रही है उननाव के बाद अब अलिगड की इस घटना के बाद उत्तर प्रदेश की कानून विवस्था पर सवाल उठने लगे है इस वीडियो पर अपनी प्रतिक्रिया हमें कॉमेंट सेक्शन में लिख कर जरूर बताएं देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें टीवी नाइन भारत वर्ष